नमस्ते, स्वागत है एक बार आप सभी का फिर से आपके ही अपने चैनल पर। आज हम अपनी Bhagyank सीरीज की आखिरी वीडियो यानी आखिरी नंबर को लेके आए हैं, Bhagyank 9। एक बार समझने के लिए Bhagyank की कैलकुलेशन फिर से बता देता हूं आपको। DDMMYYYY, सभी अपने डेट ऑफ बर्थ के अंकों को अगर आप जोड़ेंगे तो जो नंबर निकल के आएगा वो अगर 9 पे ऐड करता है तो इसका मतलब आपका Bhagyank 9 है। एग्जाम्पल के तौर पे समझ लेते हैं, एक डेट ऑफ बर्थ लेते हैं 24 मार्च 1962, 2 + 4 + 3 + 1 + 9 + 6 + 2, इन सभी अंकों को अगर आप जोड़ेंगे तो देखेंगे ये टोटल निकल के आएगा, सिंप्लीफाई उसे करेंगे तो नंबर 9 ही आएगा। तो इसीलिए आज की वीडियो में बात करने वाले हैं कि Bhagyank 9 की लाइफ कैसी होती है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है इस चैनल को तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, नहीं तो हो सकता है कि बहुत सारी इंपॉर्टेंट जानकारी जो numerology से रिलेटेड आप तक पहुंचनी चाहिए वो आपसे मिस आउट हो जाए। तो आइए आज हम आखिरी नंबर Bhagyank सीरीज में यानी Bhagyank 9 की बात करते हैं। Bhagyank 9 यानी वो लोग जो ज़िंदगी में बार बार गिरते हैं और फिर भी उठकर खड़े होकर अपनी किस्मत का सामना करते हैं। Bhagyank 9 की ज़िंदगी में उन्हें इम्तिहान कई बार देना पड़ता है, बार बार मुसीबतों का सामना करना पड़ता है, लेकिन आपके ऊपर आशीर्वाद है बजरंग बली का स्वयं, तो आपके परीक्षा ज़रूर होगी, लेकिन अगर आपका मन सच्चा है और नीयत अच्छी है तो आप इस परीक्षा में, ज़िंदगी की परीक्षा में पास ज़रूर होंगे। तो पहली टिप आपके लिए Bhagyank 9 के लोगों के लिए है कि ज़िंदगी में ठहराव ज़रूरी है। कुछ भी करने से पहले अच्छे से एक बार किसी चीज़ का स्वॉट एनालिसिस कीजिए। स्वॉट एनालिसिस का मतलब है strength, weakness, opportunity and threats को पहचानना। कोई भी फैसला लेना है जल्दबाजी में, हड़बड़ाहट में जो भी काम करेंगे उसमें नुकसान आपको पहुंच सकता है। Bhagyank 9 की ज़िंदगी में हम देखते हैं कि कई बारी आपको उन चीज़ों के लिए मिसअंडरस्टैंड किया जाता है जिसमें आपकी गलती भी नहीं है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि आप कई बार अपनी बात को सही तरीके से एक्सप्रेस नहीं कर पाते हैं। आप बोलना कुछ चाहते हैं, बोल कुछ और जाते हैं, and you get very frustrated, irritated easily. तो देखिए, जब आप कोई भी बात अग्रेशन के साथ किसी को समझाएंगे, चिड़चिड़ेपन में समझाएंगे, तो सामने वाले की बात आपको या आपकी बात सामने वाले को समझ नहीं आएगी और वो आपकी बात को गलत समझ लेंगे। तो इसलिए देखा जाता है Bhagyank 9 is usually the most misunderstood of all numbers. Bhagyank 9 की ज़िंदगी में अक्सर देखा जाता है कि स्पेसिफिकली रिश्तों में ये जो एक गाने की लाइन है बिल्कुल फिट बैठती है आपके ऊपर कि हमको मिली उसकी सज़ा जो हम खता कर ना सके।
तो इन्हें भी रिश्तों के अंदर मिसअंडरस्टैंड किया जाता है। They are very loving individuals, बहुत कुछ करना चाहते हैं, बहुत कुछ सुझाव देना चाहते हैं अपने, लेकिन they become too much dominating और कंट्रोलिंग एट वन पॉइंट। इसलिए जो इनके पार्टनर हैं वो इनकी भावनाओं को समझ नहीं पाते और Bhagyank 9 को ज़िंदगी में अक्सर आइसोलेशन का सामना करना पड़ता है, अकेलेपन का सामना करना पड़ता है। जैसे बजरंग बली की ज़िंदगी है ना, अकेले ही वो आगे बढ़ते गए और सबका सामना करते गए। अब Bhagyank 9 के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि वो बजरंग बली से कनेक्टेड रहें और उनकी ज़िंदगी से कुछ चीज़ें ज़रूर सीखें। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल, बजरंग बली जब रावण के पास गए लंका में, तो वो चाहते तो युद्ध का अंत वहीं कर सकते थे, लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं, प्रभु श्री राम खुद ही अपने कर्म का पालन करेंगे, मैं सिर्फ शांति दूत हूँ, मैं सिर्फ प्रस्ताव लेके आया हूँ। तो ऐसे ही Bhagyank 9 को भी ज़िंदगी में शांतिपूर्वक बात को आगे रखना चाहिए, पीसफुल कॉन्वर्जेशंस, जल्दी में, हड़बड़ाहट में, गुस्से में कोई बात नहीं करनी है। इसके अलावा आप सब जानते हैं कि बजरंग बली इतनी ताकत रखते थे कि वो एक ही बार में महाभारत को भी ख़त्म कर सकते थे, और रामायण तो खैर उनकी पेशेंस की वजह से ही हुई। तो आपको भी ज़िंदगी में ठहराव लेके आना होगा, अपने अग्रेशन पे काबू करना होगा, and you have to deal with your instincts. अगर आप अपने इंस्टिंक्ट के ऊपर जीत गए तो आप ज़िंदगी में जीत जाएंगे। तो अगर आप इस बात का ध्यान रखेंगे, इन तीन क्वालिटीज़ का, peaceful, direct and at the same time maintain patience, इन तीन बातों का अगर आप ध्यान रखेंगे तो ज़िंदगी में Bhagyank 9 की ज़िंदगी में आप बहुत आगे ग्रो कर सकते हैं, बढ़ सकते हैं। फाइनेंसेस की बात करूं तो Bhagyank 9 यूजुअली शुरुआती सालों में स्ट्रगल करते हैं because they try too many things. ये सोचते हैं कि मैं ये भी कर लूँ, ये भी कर लूँ, ये भी कर लूँ, बट इवेंचुअली अगर ये एक ही लाइन पर चलते रहें तो इन्हें सक्सेस ज़रूर मिलती है। एक और बात Bhagyank 9 के लिए, जितना घर से दूर जाएंगे उतनी ज़्यादा सक्सेस आपको मिलेगी। चाहे पढ़ने के लिए फ़ॉरेन चले जाइए, चाहे काम करने के लिए शहर बदल लीजिए। वर्क फ्रॉम होम का जो आजकल कल्चर चलता है, इस कल्चर से आप बच के रहिए, नहीं तो आप स्टैग्नेटेड फील करेंगे, आपको लगेगा जैसे मेरी ग्रोथ नहीं हो रही है। तो आप घर से बाहर जितना समय बिताएंगे काम करते वक्त, उतना आपके लिए बेटर रहेगा। Bhagyank 9 को मैं हमेशा कहता हूं कि आपको टेक्नोलॉजी सेक्टर में निवेश करना चाहिए। अगर आप किसी बिजनेस में हैं तो टेक्नोलॉजी में इन्वेस्ट कीजिए, वहां से आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। अगर आप जॉब में हैं तो टेक्नोलॉजिकली अपने आप को एडवांस करने की कोशिश कीजिए, आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। और अगर आप स्टूडेंट हैं then also you must use latest technology gadgets. जितनी अच्छे आप अपने आप को टेक्नोलॉजी से अपडेट करके रखेंगे, उतना ही ज़्यादा आपको फ़ायदा आपकी लाइफ में मिलेगा। हेल्थ की बात करते हैं। देखिए, हेल्थ Bhagyank 9 की थोड़ी सी चैलेंजिंग रह सकती है। स्पेसिफिकली इनको इंजरीज या सर्जरी के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो ऐसे में अगेन आपने बजरंग बली को याद करना है। अगर आप फिजिकल एक्सरसाइज करते रहेंगे तो आप इंजरी से बचे रहेंगे। इसके अलावा दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि आपने झूठ नहीं बोलना है। जितनी बार आप झूठ बोलेंगे ज़िंदगी में, जितनी बार आप खुद से भागेंगे, उतनी बार आपके रक्त बहाव के चांसेस बढ़ जाते हैं। आपको चोट लग सकती है अननेसेसरी। कई बार आप देखेंगे कि जब मैंने ज़्यादा स्ट्रेस ले लिया तो मुझे सर पे चोट लग गई या टांग पे चोट लग गई। Something or the other will happen जहाँ पे रक्त बहाव हो सकता है या सर्जरी के चांसेस बन सकते हैं। दो बातों का ध्यान रखें, फिजिकली फिट रहना है एंड झूठ बोलने से बचना है अगर हेल्दी रहना है तो। Bhagyank 9 की कुछ गोल्डन टिप्स की हम बात करते हैं। गोल्डन टिप्स में सबसे पहले आप अपने करियर को, शुरुआती अगर दौर में आप हैं तो टेक्नोलॉजी या मेडिकल लाइन या आप ट्रैवल एंड टूरिज्म या इसके अलावा कोई ऐसी फील्ड जिसमें आपको घर से दूर जाके काम करना है, सेल्स एंड मार्केटिंग का काम है, ऐसे बिजनेसेस, ऐसे काम आपके लिए बहुत सूटेबल हैं, बहुत फ़ायदेमंद हैं। इसके अलावा कॉपर का इस्तेमाल आपको ज़रूर करना है। अब कॉपर के ग्लास में आप पानी पी सकते हैं, कॉपर की वाटर बॉटल आप यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो कॉपर के सिक्के आप अपने वॉलेट में ज़रूर कैरी कर सकते हैं। They are also very good for you, lucky for you. Copper is a good conductor of energy, तो जो आप सोचते हैं वो आप अपने हाथों से भी कर पाएँ, इसके लिए कॉपर फ़ायदेमंद है। And also it is a very good antioxidant, तो आपके अंदर जो यूजुअली टॉक्सिन्स बनते हैं उसको रिलीज करने में भी कॉपर आपकी मदद करता है। इसके अलावा Bhagyank 9 के लिए जैगरी, गुड़ का सेवन करना या शहद का सेवन करना बहुत अच्छा है। तो एक सुबह सोने के चम्मच से या कॉपर के चम्मच से आप छोटी सी शहद की बूंद अगर रोज़ सुबह चाटना शुरू करें तो आपके लिए बहुत लकी रह सकता है। सोने का चम्मच महंगा है तो एक ऐसा चम्मच ले लीजिए, उसके ऊपर सोने का पानी चढ़वा लीजिए, गोल्ड प्लेटेड जिसको हम कहते हैं, उससे भी आप शहद का सेवन कर सकते हैं। करके देखिए, एनर्जी लेवल आपका बढ़ जाएगा, plus it will give you a fresh perspective. कहते हैं ना, जब हम पीला रंग देखते हैं तो सेरोटोनिन बढ़ जाता है, जब हम शुगर खाते हैं तो एनर्जी लेवल्स बढ़ जाते हैं। एंड हनुमान जी, आपने देखा कि सबसे पहले जब लंका गए तो पेट पूजा करने पहुंचे, अशोक वाटिका गए। तो इसलिए Bhagyank 9 का जब तक पेट भरा हुआ रहता है उनका मूड ठीक रहता है, जब भूखे ज़्यादा होते हैं तो चिड़चिड़े ज़्यादा होते हैं। तो इस बात का ध्यान रखिए, देखिए आपको बहुत फ़र्क देखने को मिलेगा। आखिर में Bhagyank 9 के लिए आप चाहें तो कार्नेलियन, CARNELIAN, इस क्रिस्टल का इस्तेमाल कर सकते हैं। सिंदूरी रंग का ये क्रिस्टल होता है, जैसे बजरंग बली की प्रतिमा हम देखते हैं मंदिर में होती है। कार्नेलियन को ऑरेंज हकीक भी कहा जाता है कई भाषाओं में, कई देशों में। कार्नेलियन जो है it's a stone of will power and courage. आपके सेक्रल चक्रा पे, जो नाभि और रूट चक्रा, मूलाधार के बीच में जो चक्रा होता है, उस पर यह काम करता है and it helps you with confidence, will power and dedication. तो जो आपके काम रुक रुक के जीवन में होते हैं वो स्मूथली होते रहें, उसमें आपको ये हेल्प करता है। और गुस्से पे भी काबू करने में कार्नेलियन क्रिस्टल काफ़ी कारगर आज तक साबित हुआ है। Bhagyank 9 के लिए आखिर में एक लास्ट इंपॉर्टेंट बात आपको बताना चाहूँगा। इस रेमेडी को अगर आप फॉलो करें तो बहुत फ़ायदा जीवन में आपको मिल सकता है। आप ट्यूसडे के दिन, मंगलवार के दिन गुड़ की रोटी यानी आटे में शक्कर मिला के उसकी रोटी, जिसको हम पूरन पोली कहते हैं महाराष्ट्र की भाषा में, वो अगर बना के गाय को खिलाना शुरू करें तो बहुत अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे, क्योंकि ये आपके मन को शांत करेगा। और जैसे ही आपका मन शांत होगा, आपने अगर मन पे जीत लिया, जैसे मैंने कहा अगर आप अपने इंस्टिंक्ट्स को जीत गए तो ज़िंदगी में आप सही फैसले लेने शुरू कर देंगे। और जैसा मैं हमेशा कहता हूँ, right decisions at the right time is what creates the right results. तो इन सभी बातों का ध्यान रखें। bhagyank 9 के बारे में उम्मीद करता हूँ आपको कुछ आज इंटरेस्टिंग बातें समझ में आई होंगी, इंपॉर्टेंट फैक्ट समझ में आए होंगे, और वो क्या चीज़ें हैं जिन्हें अगर ज़िंदगी में इनकॉर्पोरेट करें तो फ़ायदा ज़रूर हो सकता है। और भी जो बाकी bhagyank हैं 1 से लेके 9 तक, उन सभी की वीडियोस हमारे चैनल पर अवेलेबल है, तो make sure you share them with friends and family. और इंटरेस्टिंग जानकारी हम numerology एस्ट्रोलॉजी की आपके लिए लेते आते रहेंगे, तो मेक श्योर you subscribe. अगली वीडियो में जल्दी मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्ते, गॉड ब्लेस।